तो यहां पर क्या करेंगे सबसे पहले मैं आपको बताया हुआ है solution में आप क्या करेंगे solution आपको लिखना जरूर है let the first term BA and common difference BD है ना तो आपके लिखना थोड़ा easy हो जाएगा देखें third term दी हुई है आपको क्या दी हुई है third term third term दी हुई है 16 third term होती क्या है a plus 2d जो कि कितनी दी हुई है 16 यह रही है आपकी first equation इसके बाद वो क्या कह रहा है कि जो इसकी seventh term है वो इसकी fifth term से 12 जादा है ठीक है वो क्या बोल रहा है and seventh term exceeds the fifth term by 12 तो इसकी जो seventh term है वो इसकी fifth term से 12 जादा है seventh term क्या होती है a plus 6d a 5 क्या होता है a plus 4d और यह कितना रहेगा 12 का 12 a से a हो जाएगा cancel out यह plus में है इदर जाकर हो जाएगा यह minus which is 12 solve कीजिए यह आजाएगा 2d is equal to 12 यह d multiply हो रहा है उदर जाकर divide और d की value आजाएगी 6 ओक्या करें data mind the ap ओक्या कीजिए यह जो आपने first equation निकाली थी इसमें put कर दीजिए तो a plus 2 into d d की value कितनी है भई 6 यह आजाएगा 12 तो a plus 12 which is 16 यह plus में है उदर जाकर minus तो a की value कितनी है आजाएगी 4 ठीक है अच्छा इसके बाद वो कहरें data mind the ap तो first term तो हमारी जो first term है वही आजाएगी second term होती है a plus d तो a की value 4 और d की value कितनी थी 6 आंसर आजाएगा 10 a3 क्या होता है a plus 2d which is already given which is already given तो इसको आपको लिंगा लेगी भी जरूँत नहीं है तो ap क्या आ गया ap आ गई 4,10,16 and so on समझ में आ गई बात तो इस तरीके साब को ये वाला question करना है I hope कि अच्छे सा समझ में आ गया होगा और अगर समझ में आया है तो वीडियो को like करके channel को subscribe जरूँ कर लेना bell icon को on रखिए क्योंकि ऐसी ही वीडियो में आपके साथ share करता रहता हूँ और continuously आपको notifications मिलती रहेंगे मिलते हैं next video में next question के साथ till then take care, bye bye